वीके नियूज उत्तरपरदेश उत्तराखंड सचका सार्थी नौसकार वीके नियूज देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ चेतन पाठक करनाटक से शुरू है हिजाब विवाद की आग अब पूरे देश में देखी जा रही है रुजाना देश की अलग-अलग कोने से हिजाब विवाद पर खबरे सामने आती हैं कहीं प्रदशन देखा जा रहा है तो कहीं शिक्षे संस्थानों में सभी धार में कवस्तर पहन कर रोक जाने से चात्र नाराज हैं और सड़क पर उतर आये हैं अब कुछी दिन पहले उतर परदेश की अलिगर से भी कुछ तस्वीरें सामने आई थी जहां भगवादारी संगेठनों ने हिजाब का विरोध करते हुए बीच सड़क पर ही हिजाब को जड़ा दिया था इस वीडियो को मिलत टाइमस ने अपने ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया था अब हिजाब विवाद पर एक और खबर सामने आई है दरसल करनाटक में चल रहे हैं बुर्खा विवाद पर चर्चा कर रहे कुछ लोगों पर उत्तरप्रदेश में मुस्लिम भीड ने हमला कर दिया हमले में राश्ट्रे स्वयम सेवक संके नगर प्रचारक भी घायल हो गए घटना घाटमपुर के कोटदवार महला स्थित पुरानी बाजार की है घटना 20 फरवदी की बताई जा रही है जी हां मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक घटना के दिन शाम लगभग 5 बजे कुछ लोग आपस में बातचीत कर रहे थे इस बीच किसी ने करनाटक में चल रहे बुर्खा विवार पर बहस छेड़ दी फिर क्या था फतेपुर जिले के हरीगंज निवासी आरेसिस के नगर परचारक भासकर सिंग और्फ मनीश ने पुलिस को दी तहरीर में बताया है कि वे कोटदवार महला में रविवार करीब पांच बजे अनूप सिंग के घर के बाहर बैठे हुए थे चुनाब वा अन्य विश्यों पर चर्चा चल रही थी इसी बीच अबरार एहमद वा छोटे और आमिर हसन, समीर कैंडा, शाहबुद्दीन 20 से 22 लोगों के साथ आये और विवाद शुरू कर दिया विरोध करने पर लोहे की रौड और लाटी से मारपीट तक शुरू कर दी आरोप है कि हमलावरों ने गले में पड़ी सोने की चेन वा जेप में पड़े 335 रुपे भी लोट लिए बशने के लिए वे एक दुकान में खुसे तो आरोपितों ने वहाँ भी घुसकर तोड़ फोड कर मारपीट शुरू कर दी इससे उनका सिर्फ अट गया और कंधे में चोट आई है वहीं मारपीट में यशराज भी घायल हुए है इस मामले में यशराज तिंग ने भी तहरीड दी है उन्होंने गुड़ूलाल बहना छोटे जुल्फकार कासिम सद्दाम कमल हसन शाहिद आदी पर घर में गुसकर मारपीट करने का आरूप लगाया है तनाव को देखते हुए पुरानी बाजार महले में भारी पुलिस बल तैनात किया गया है सूचना पर पुलिस पहुँची पुलिस पीडितों को लेकर ठाने आई और तहरीर ली साथ ही पुलिस ने बताया कि वहां तहरीर लेकर आधार पर उनकी रिपोर्ट दर्ज कराई गई है और आगे ही कारवाई की जा रही है इस खबर में इतना ही देशुदुनिया की तेमाम खबरों को जानने के लिए देखते रही है वीके निउस झाल झाल